हेलो बेटा, आज हम औपनिवेशिक क्या होता है इसके बारे में जानेंगे बेटा। देखो बेटा, चौदह सौ अठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत आता है पहली बार, वो भी समुद्र के रास्ते से बेटा। और बाद में बेटा इसी समुद्र के रास्ते से यूरोप और एशिया के देशों के साथ, यानी भारत भी है बेटा, भारत के और एशिया के अन्य कंट्रीज़ के साथ उनका व्यापार होने लग जाता है। और यूरोप के जैसे अंग्रेज हैं बेटा, पुर्तगीज हैं, डच हैं, फ्रांसीसी हैं, वो अपनी कंपनी बना के यहाँ पर व्यापार करने के लिए आते हैं बेटा। और आते तो व्यापार करने के लिए, लेकिन उन्हें इतना भारी मुनाफा होता है बेटा, लेकिन धीरे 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 ये वो यहीं के सत्ता हथिया लेते हैं बेटा। देखो कैसे कि किस तरह अंग्रेजों ने हमारे देश को जीत लिया और फिर स्थानीय नवाब थे, राजाओं थे, उनको दबाकर यहाँ पर अपना शासन स्थापित कर लिया बेटा। और उन्होंने क्या किया, यहाँ की जो अर्थव्यवस्था थी और समाज, उस पर भी अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। अपने जो सारे खर्चे थे उनको निपटाने के लिए यहीं से वो टैक्स वसूलने लग गए और अपनी जो ज़रूरत की चीज़ें थी उनको सस्ती कीमत पर खरीदने लग गए, यानी एक तरह से दादागिरी हो गई थी उनकी बेटा। और निर्यात के लिए जो महत्वपूर्ण फसलें होती थी वो उनकी खेती करवाने लग गए। और इन सारी कोशिशों के कारण क्या बदलाव तो आने थे बेटा। ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ की जो मूल्य मान्यताएं थी बेटा, पसंद नापसंद थी लोगों की, रीति रिवाज थे, तौर तरीके थे, परंपराएं थी, उनमें बदलाव आने लग गए थे। और उपनिवेशिक हम यहाँ पर क्या परिभाषा होगी, यहाँ पर जो परिभाषा हमने देनी है बेटा वो होगी कि जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है बेटा उपनिवेशीकरण, औपनिवेशिक। ठीक है बेटा, समझ में आ गया होगा बेटा। Thank you बेटा।